नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो Rohilogy jharkhand लोक सेवा आयोग की तरफ से एक बहुत ही बढ़िया उम्दा vacancy आई हुई है और ये बहुत पहले आई है, बट मैं वीडियो कुछ दिनों बाद डाल रहा हूं क्योंकि बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिल रहे हैं। किसी को ये पता है कि फॉर्म फिलअप करके उसको भेजना है, उसका hard copy भेजना है, किसी को नहीं पता है कि उसका hard copy भेजना है। जिसको पता है कि उसका hard copy भेजना है तो उसको ये नहीं पता है कि उसमें क्या-क्या भेजना है। तो बहुत सारी त्रुटियां आ रही है जिसके कारण आपका फॉर्म ऑब्वियसली रिजेक्ट किया जा सकता है। तो इन सब बातों पे फोकस करते हुए मैंने एक वीडियो लाया है और बहुत सारे लोगों ने वीडियोस डाले भी हैं। तो मैं चाहता हूं कि मैं खुद झारखंड से बिलोंग करता हूं, तो मैं कोशिश करूंगा कि यहाँ के परिप्रेक्ष्य में हर एक चीज़ आपको सटीक बताऊं और प्रॉपर वे में बताऊं और सही बताऊं, ताकि आपके रिजेक्शन के चांसेस नेग्लिजिबल हो यानी ज़ीरो हो। तो आइए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आने वाले लेटेस्ट और अच्छे अपडेट्स आपको यहाँ ऑथेंटिक मिलते हैं। देखिए, ये जो पोस्ट है फूड सेफ्टी ऑफिसर का, ये काफ़ी अच्छा पोस्ट है। आप जब वो एक्ट पढ़ेंगे, एफएसएसआई एक्ट पढ़ेंगे, जब आप एक्ट पढ़ेंगे, ये तो एफएसएसआई जो है वो एक्ट के तहत ही इसका इस्टेब्लिशमेंट होना है और जो हुआ बाकायदा उसके हिसाब से, तो जो 37 सेक्शन है उसके तहत fso का सिलेक्शन होता है और उसको अपॉइंट करते हैं किसी स्टेट अथॉरिटी के जो हेड होते हैं, दैट इज फूड कमिश्नर, वो अपॉइंट करते हैं। उसके लिए जो क्वालिफिकेशन है उस पर भी चर्चा की जाएगी। तो आइए इस पर विस्तार पूर्वक देखते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये एक इतनी बड़ी पोस्ट है कि आपको जस्ट ऑब्जेक्टिव के आधार पे मिल रहा है, नो रिटन टेस्ट, क्योंकि कोई भी लोक सेवा आयोग जो होता है, जो भी पब्लिक सर्विस कमीशन होती है, उसमें मोस्ट ऑफ द एग्जाम्स जो होते हैं वो रिटर्न होते हैं और डिस्क्रिप्टिव होते हैं। बट इसमें क्या है कि ओनली टू ऑब्जेक्टिव पेपर्स हैं प्लस एक छोटा सा इंटरव्यू, उसके बाद आप ये ग्रेड पे का नौकरी ले सकते हैं। तो एक एक चीज़ पे अच्छे से बात करेंगे और आप पेशेंस के साथ इस वीडियो को पूरा देखिएगा। विज्ञापन नंबर 1823 है, लास्ट डेट जो इसका है 14/7/2023 है, 14 तारीख तक इसको फॉर्म भराएगा और 5 बजे तक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सबसे अच्छी बात इसमें यह करें कि इसे सीट कितने हैं। देखिए, पिछले बार जो आया था vacancy, जिसका एग्जाम आई थिंक 2018 में हुआ था, यस 2018 में हुआ था, 16 की vacancy थी।
उसमें मात्र 24 सीट्स थे, यहाँ पे 56 सीट है। तो आप कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा है। तो सीटों की संख्या अच्छी है, आपके मेहनत करने पर आपको सफलता हासिल हो सकता है, इसमें कोई शक नहीं है। ठीक है, पद का नाम जो है खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी, इंग्लिश में इसको फूड सेफ्टी ऑफिसर बोलते हैं। अब देखिए टोटल इसमें जो सीटें हैं 56 है, जनरल के लिए 22 सीट है, जिसमें ऑल इंडिया ओपन है। अब आपको लग रहा होगा कि ऑल इंडिया ओपन कैसे है। कोई भी पब्लिक सर्विस कमीशन का अगर एग्जाम होता है तो उसमें जो जनरल की सीटें होती है वो ऑल इंडिया के लिए ओपन होता है। ठीक है, उसमें किसी भी तरह का रिजर्वेशन का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, unreserved that is all India eligible. तो बाईस सीटें ओपन हैं। उसके बाद अनुसूचित जनजाति के लिए 14 सीट है एसटी के लिए, जो कि झारखंड के एसटी के लिए 14 सीटें हैं और झारखंड के एसटी ही इसको ले पाएंगे। उसके बाद एससी के लिए 6 सीटें हैं। ये जो जनरल की सीटें हैं इसमें एसटी भी आ सकता है, एससी भी आ सकता है, ओबीसी भी, कोई भी आ सकता है और ऑल इंडिया के लोग भी आ सकते हैं। तो ये बाईस सीटें ओपन हैं, सर्वसम्मति से सबको दिया जाएगा। उसके बाद बाकी ये सीटों का डिस्ट्रीब्यूशन आप देख सकते हैं। ओबीसी वन के लिए पाँच सीटें हैं और टू के लिए तीन सीटें हैं। इसके फॉर्म सेंडिंग में जो hard copy आपको सेंड करना है ओबीसी वन और ओबीसी टू में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया इसमें है, उसको आप ध्यान से अंत तक देखिएगा, मैं बताऊंगा आगे। फिर ईडब्ल्यूएस के लिए छः सीटें हैं जो कि दस परसेंट रिजर्वेशन है, तो उस हिसाब से छः सीटें इसमें लाई कर रहा है। अब आगे बात करते हैं वेतनमान पे बैंड के लिए। बहुत सारे वीडियोस आपने देखे होंगे, बट मैं यहाँ पे आपको क्लियर करूँ, ये पे बैंड टू है। देखिए पे बैंड क्या होता है, एक तो पे बैंड टू है, एक पे बैंड वन होता है, एक पे बैंड थ्री होता है। तो यूपीएससी अगर कोई एग्जाम लेती है और कोई सिविल सर्विस का अलग एग्जाम होता है तो उसमें पे बैंड थ्री भी होता है। पे बैंड थ्री में क्या होगा कि इसका बेसिक हाई होगा, ठीक है। पे बैंड थ्री अगर ये रहता, जैसे ये चौवन सौ ग्रेड पे का है, सेम ग्रेड पे होगा, मगर पे बैंड अगर थ्री लिख देगा तो इस चौवन सौ ग्रेड पे में अभी पे बैंड थ्री के टू के हिसाब से इसका fifty three thousand one hundred rupees basic है, ठीक है। इस पर सैलरी जुड़कर आप समझिए कि आपको eighty five to ninety thousand आपका सैलरी बनेगा, eighty five to ninety thousand. इस बात को आप कंठस्थ रखें, इसलिए आपकी ज्वाइनिंग के साथ ही आपको इतनी सैलरी मिलेगी। तो इसलिए ये जॉब मैं इसलिए शुरू में बोला कि आपको सिर्फ ऑब्जेक्टिव के आधार पे इतना बड़ा पोस्ट आपको दे रहा है। अगर यही पे बैंड थ्री होता तो इसका बेसिक होता fifty six thousand three hundred, जिसमें सैलरी आपका लाख के आसपास चला जाता। ग्रॉस इन हैंड आपको अपने बेसिस पे सबसे अच्छी बात यह है कि झारखंड में ओपीएस है, ओल्ड पेंशन स्कीम, इस बात पे आप फोकस करिएगा। झारखंड में ओपीएस है, ओल्ड पेंशन स्कीम है, तो ओल्ड पेंशन स्कीम सबसे क्रीमी चीज़ है। एनपीएस में कोई नहीं रहना चाहता, ओपीएस में सब रहना चाहता है। तो ओपीएस में आपका अपने मन पे है आप कितना इसमें पैसा कटवाना चाहते हैं, तो इस हिसाब से आप पैसा कटवा सकते हैं। और आपको पेंशन जैसे मिलता था पहले लोगों को, उस हिसाब से पेंशन मिल गया। पेंशन का अलग स्कीम है, वो किसी अलग वीडियो में मैं बता सकता हूँ। तो ये है आपकी सैलरी। ग्रुप बी का जॉब है, वो काफ़ी अच्छा खासा पोस्ट है। उसके बाद आपका जो प्रोबेशन पीरियड होगा वो दो साल का होगा। अनिवार्य योग्यता, इस पे सभी का कॉन्सेप्ट ऑलमोस्ट क्लियर है। एग्रीकल्चर वाले एलिजिबल है, फिर ऑयल टेक्नोलॉजी वाले एलिजिबल है, सारे लोग एलिजिबल है। इसमें सिर्फ थोड़ा सा कन्फ्यूजन कुछ लोगों को हो रहा था कि पीजी तो नहीं मांगा है, मगर पीजी सिर्फ केमिस्ट्री वालों के लिए मांगा है कि अगर आप केमिस्ट्री से हैं तो आपका मास्टर डिग्री होना चाहिए। बाकी सब यूजी वाले एलिजिबल है जिसका फोर ईयर का डिग्री है। बायोटेक्नोलॉजी में फोर ईयर का डिग्री है, मेडिसिन में है, किसी भी चीज़ में है। उसके बाद आपका वेटनरी से अगर आप हैं तो ये सब लोग एलिजिबल हैं। उम्र की सीमा की बात किया जाए तो एक आठ दो हज़ार बीस इसका कट ऑफ डेट है, ये बात आप समझिए। अभी 2023 चल रहा है, तो आपके एज का कैलकुलेशन 2023 के हिसाब से नहीं होगा, ठीक है। आपका एज का कैलकुलेशन 1 अगस्त 2020 के आधार पर होगा। इससे पहले तक आपकी उम्र जो है वो कम से कम 21 वर्ष होनी चाहिए, क्योंकि न्यूनतम उम्र है। और अधिकतम उम्र के लिए दुनिया भर का क्राइटेरिया दिया हुआ है। अनारक्षित के लिए 35 साल मैक्सिमम होना चाहिए, फिर ओबीसी के लिए 37 है, महिला अनारक्षित के लिए 38 साल है। ये सारा क्राइटेरिया इसमें दिया हुआ है। उसके बाद एस सी एस टी के लिए जो है वो 40 ईयर्स है, पुरुष हो या महिला। बाकी आप विकलांगों के लिए देख रहे हैं 45 साल मैक्सिमम है। तो ई डब्ल्यू एस के लिए 35 ईयर्स है, 45 ईयर्स ई डब्ल्यू एस के विकलांग के लिए। अब कुछ चीज़ें यहाँ पर क्या फंसता है सो देखिए, यहाँ पे एक एग्ज़ाम का जो पैटर्न है वो दिया हुआ है, 200 मार्क्स का होगा। एक पेपर जो होगा वो 100 मार्क्स का होगा, मतलब 100 क्वेश्चन होंगे, 100 मार्क्स होंगे, दो घंटे दिए जाएंगे। उसके बाद 30 नंबर का इंटरव्यू होगा। टोटल 230 पे आपका मेरिट बनने वाला है। ये हो गया इसका क्राइटेरिया। मिनिमम अर्हतांक यहाँ पर आप देखिए, इसमें थोड़ा सा समझने की चीज़ है। अगर आपने रिटन एग्जाम दिया और अगर आपका इतना कम से कम मार्क्स नहीं आ रहा है, ठीक है, 40% यानी कम से कम 80 क्वेश्चन, ठीक है, 200 में से आपका सही होना चाहिए जनरल के लिए। इतना न्यूनतम अर्हतांक है जो आपका आना चाहिए लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार के न्यूनतम अर्हतांक के हिसाब से। मतलब रिटर्न में आपका 80 हो गया, उसके बाद उधर से आपका 30 है, तो 230 में से कम से कम आपका 40% जनरल में आना चाहिए मार्क्स। उसके बाद बी सी टू के लिए 36.5% है, बी सी वन के लिए 34 है और एस सी और एस टी के लिए 32% है। उसके बाद आदिम जनजाति के लिए 30% है जो प्रिमिटिव ट्राइब्स हैं, और ई डब्ल्यू एस के लिए 40% है। मिनिमम इतना मार्क्स आप लाएंगे तभी जाकर आपका मेरिट में नाम आएगा। अब देखिए ये क्राइटेरिया लिखने का क्या मतलब होता है। ये मतलब होता है कि अगर इससे कम मार्क्स वाले कैंडिडेट हमको मिल रहे हैं तो चाहे ना मेरा सीट खाली चला जाए, मैं नहीं लूंगा, ये इसका मतलब होता है। तो चाहे ना सीट वैकेंट चला जाए, इससे नीचे अगर किसी के मार्क्स आ रहे हैं और कैंडिडेट मेरा पूरा नहीं मिल पा रहा है तो हमारा सीट खाली जा सकता है। ये है इसका मतलब।
चलिए अब आगे बात करते हैं रिजर्वेशन की। झारखंड स्टेट के जो लोग हैं उनको रिजर्वेशन मिलना चाहिए, क्योंकि जो जिस स्टेट के होते हैं उनको रिजर्वेशन मिलना चाहिए अगर उस स्टेट के कैटेगरी में लाई कर रहे हैं तो, क्योंकि जनरल सीटें ओपन हैं तो जनरल को नहीं मिलेगा। तो अब बात यहाँ पे उठता है कि स्टेट में किस किस को रिजर्वेशन मिलेगा और उसके लिए क्या क्राइटेरिया है। जो लोग जनरल को छोड़कर, अनरिजर्व्ड को छोड़कर जितने भी कैटेगरी हैं, चाहे पीएच कैंडिडेट हो, ईडब्ल्यूएस हो, बीसी वन हो, बीसी टू हो, एससी हो, एसटी हो, प्रिमिटिव ट्राइब हो, ये सारे को झारखंड के रिजर्वेशन कैटेगरी में रखा जा सकता है और उसका लाभ उनको तभी मिलेगा जब वे इस क्राइटेरिया को फुलफिल करेंगे। देखिए नाइन्थ सेक्शन क्या बोलता है, नौवां पॉइंट हम यहाँ पे देखें, कह रहा है कि आरक्षण का दावा करने वाले सभी वर्ग के अभ्यर्थियों को स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र समर्पित करना अनिवार्य होगा। मतलब अगर आपके पास यहाँ का रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है तभी आप यहाँ के आरक्षण का लाभ ले सकते हैं, इंक्लूडिंग ईडब्ल्यूएस। ठीक है, आप अगर यहाँ के हैं। दूसरी बात, यहाँ पे जैसे कि किसी भी स्टेट में होता है कि शैक्षणिक कार्यों के लिए, मतलब स्टडी के लिए, पढ़ने के लिए उनको रेसिडेंशियल कास्ट या इनकम जनरेट कर दिया जाता है, बनाया जा सकता है और मिलता भी है। उसके आधार पे लोग यहाँ पे एजुकेशन ले सकते हैं। जिसके पिताजी यहाँ पे पोस्टिंग है उनके पिताजी का, या बहुत सालों से रह रहे हैं, तो शैक्षणिक के लिए मिल जाता है। But in the case of employment वो अलग सर्टिफिकेट जारी होता है जिसमें फॉर ऑल पर्पस करके आपके सर्टिफिकेट पे लिखा हुआ रहेगा, तो वो सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। अगर आप सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए आपने बनवाया है तो वो वैलिड नहीं होगा इस केस में। यहाँ पे नीचे स्पष्ट रूप से लिख दिया कि अनुमान्य नहीं होगा, मतलब माना नहीं जाएगा, रिजेक्टेड। ये इसका क्राइटेरिया है। तो अगर आप झारखंड स्टेट के हैं और रिजर्वेशन का फ़ायदा लेना चाहते हैं तो इस तरह का नियम है। उसके बाद इतने तरह के प्रपत्र दिए हुए हैं, इसके आधार पे आपका डॉक्यूमेंट होना चाहिए। जैसे अगर आपने कास्ट सर्टिफिकेट बनवाया है अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए, मतलब एससी और एसटी के लिए क्या-क्या क्राइटेरिया इसमें दिया गया है। जो भी इसका प्रपत्र है, मतलब जो भी इसका लेटर है कि क्या फॉर्मेट होना चाहिए, किसके आधार पे होना चाहिए, आपका किस किस से सर्टिफिकेट बना हुआ होना चाहिए। देखिए दंडाधिकारी मतलब एसडीएम के आधार पे होना चाहिए, या अनुमंडल दंडाधिकारी जो सब डिविजनल ऑफिसर होते हैं उसके आधार पे होना चाहिए, मतलब वहाँ से बना हुआ होना चाहिए, या उपायुक्त डीसी से बना हुआ होना चाहिए। उसके बाद अपर उपायुक्त डीडीसी वगैरह ये सबसे भी बना हुआ होगा तो चलेगा। कहने का मतलब है कि देखिए दो तीन जगह पे बनती है। एक तो एसडीओ से बनता है, सबसे निचला लेवल आपका अंचल से जो कि सीओ से बनता है, उसके बाद डीसी से बनता है। ये तीन जगह में कहीं का भी अगर आपका सर्टिफिकेट है तो वैलिड है इस लेटर के आधार पर। प्रपत्र में बस ये बताया गया है कि फॉर्मेट आपका क्या होना चाहिए, क्योंकि अगर सिर्फ झारखंड पर्पज़ के लिए आपने बनवाया है तो ऑब्वियस सी बात है इसी फॉर्मेट पे झारखंड में का सर्टिफिकेट बनता है। यहाँ पे नोट करने योग्य बात यहाँ पर यह है कि अगर आपका सेंट्रल फॉर्मेट का अगर आपका कास्ट सर्टिफिकेट बना हुआ है तो मान्य नहीं होगा।
ये इनवैलिड हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अगर आपका सेंट्रल फॉर्मेट पे है तो आपका इनवैलिड होगा, ये बात आप स्पष्ट रूप से समझ लीजिए। उसके बाद ओबीसी के लिए कहा गया है कि जो नॉन क्रीमी लेयर में आ रहे हैं, अगर उसकी कास्ट सर्टिफिकेट की वैलिडिटी अगर ख़त्म हो गई है तो उनको अपना सेल्फ डिक्लेरेशन देना होगा। तो आपके पास सवाल ये उठता है कि सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट है कहाँ, वो फॉर्मेट कहाँ है? तो प्रपत्र बोला है पत्रांक सत्रह चौवन वन सेवन फाइव फोर, ये जो बोला है ये सब पत्रांक आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे मिलेगा, क्योंकि ये इसने कहा है important Jharkhand government circular and notices column में जाइएगा तो आपको वहाँ पे मिलेगा, बट आपको खोजने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ये है प्रपत्र, जो कि प्रपत्र फोर के बारे में चर्चा की गई है। सारे कास्ट सर्टिफिकेट का जो जो जिस कास्ट से बिलोंग करते हैं, जैसे belonging to schedule caste, schedule tribes, उसके लिए अगर आपने अप्लाई किया हुआ है तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट इस फॉर्मेट पे होना चाहिए। प्रपत्र आपको मैं दे दूंगा, आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, रोहिलॉजी टाइप करिएगा तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा, नहीं तो आपको मेरे ऐप पे मिल जाएगा। आप अगर जाते हैं प्ले स्टोर पे और वहाँ पे रोहिलॉजी टाइप करते हैं तो आपको मिलेगा रोहिलॉजी का ऐप, उसमें भी आपको fso करके एक सेक्शन ही मैंने डाला है, jpsc fso, वहाँ पे आपको मिल जाएगा, सारे डॉक्यूमेंट्स रिलेटेड आपको मिल जाएंगे, ठीक है। झारखंड का होने के नाते मैं आपको ये सारे डिटेल आपको अच्छे से प्रोवाइड करा पा रहा हूँ। तो ये सब चीज़ें हैं। उसके बाद ये देखिए पूरा फॉर्मेट है, अगर आपके पास ये नहीं है तो इसके आधार पे आप मैच करवा कर ही अपना फॉर्म फिलअप करें और देख लें कि किस तरह से ये चीज़ें की गई है। ये सारा कुछ इसमें डिक्लेयर किया गया है। ओबीसी के लिए यह फॉर्मेट है। उसके बाद सबसे लास्ट में दिया गया है आपका आ, ये self declaration, self declaration letter आपको मिलेगा, जो कि ये इंपॉर्टेंट है। ये देखिए सबसे लास्ट में ये आपको मिल रहा है, क्रीमी लेयर रहित होने संबंधी स्वघोषणा पत्र, जो उसमें चर्चा किया गया अगर आपका वैलिडिटी खत्म हो गया क्योंकि तुरंत नहीं बन सकता है, बनने में टाइम लगेगा, तो ये स्वघोषणा पत्र आप इसको प्रिंट करके इस पर साइन करके और आप साथ में डॉक्यूमेंट अटैच करके भेज दें। ये सारे फॉर्मेट इसमें दिए हुए हैं, इसी फॉर्मेट पे आपका सारा कुछ होना चाहिए अगर आप रिजर्वेशन पॉलिसी का फ़ायदा लेना चाहते हैं तो। अदरवाइज़ आपका फॉर्म रिजेक्ट किया जा सकता है, जैसा कि मैंने थंबनेल में लिखा है, ये सब गलतियां अगर आप करते हैं तो। ये है प्रपत्र। अब आगे बढ़ते हैं। ये हो गया मेन कन्फ्यूज़न। इस चीज़ में लोगों को बहुत कन्फ्यूज़न हो रहा है और कन्फ्यूज़न का कारण यही है कि लोग नोटिफिकेशन ठीक से पढ़ नहीं रहे। सेंट्रल वाला फॉर्मेट मान्य नहीं होगा, ये चीज़ का ध्यान रखें।
उसके बाद बाकी स्पोर्ट्स वालों के लिए है, कदाचार का है, परीक्षा शुल्क जनरल के लिए 600 अब देखिए यहाँ पे भी कुछ लोग कन्फ्यूज़न हो रहा है। जैसे ही आप फॉर्म भरेंगे, आज आप फॉर्म भरें तो अगले दिन पेमेंट के लिए एलिजिबल होंगे। फिर जब एलिजिबल होंगे तब जाके आपका पेमेंट होगा। फिर एक दिन बाद 12 बजे के बाद ही आपका फॉर्म अपडेट हो पाएगा, तब आप प्रिंटेबल फॉर्म में आइएगा, फिर फाइनल एप्लीकेशन फॉर्म आप प्रिंट कर सकते हैं। तो एक से दो दिन, पहला दिन फॉर्म भरें, फिर पेमेंट जनरेट होने में टाइम लगेगा, अगला दिन आपका पेमेंट होगा, फिर उस के अगले दिन आपका एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट होगा। तो ये तीन दिन का प्रोसेस है, इसलिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, इतना टाइम लगता है। उसके बाद कुछ स्पेशल पॉइंट यहाँ पे दिया गया है जो आपको समझना चाहिए। एक तो है कि ऑनलाइन फॉर्म भराएगा, इसमें जो जो बुलेट पॉइंट्स कहे गए हैं इस पर आपको फोकस करना है। तेरह पॉइंट देखिए, इसे बोला है कि ब्लॉक लेटर्स में होना चाहिए, अगर आप कोई और साइन के अलावा कुछ और, क्योंकि जो भी hard copy आपको भेजना है उसके बारे में मैं बताऊंगा आगे, ठीक है। फोटो वगैरह ये सब चीज़ आप देख लेना अच्छे से। यूज़र आईडी, मोबाइल नंबर जो भी आप डाल रहे हैं वो आपका अपना होना चाहिए और कार्यरत होना चाहिए, चालू होना चाहिए, उसी पे सारा कुछ जाएगा। दूसरी बात, अगर का आपका पेमेंट फेल होता है, सक्सेसफुल नहीं होता है, तो उसके लिए कार्यालय जिम्मेदारी नहीं लेती है, मतलब jpsc जिम्मेदारी नहीं लेगा। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखने योग्य है कि अगर आपने कोई भी गलत सूचना दिया तो आपका फॉर्म बाद में रिजेक्ट हो सकता है। ये राइट रखता है jpsc अपने पास कि आपका फॉर्म रिजेक्ट कर सकता है। अभ्यर्थी अपना एप्लीकेशन फॉर्म जब उसका कंप्लीट हो जाता है तो डाउनलोड फील्ड एप्लीकेशन सेक्शन में जाकर अपना फॉर्म डाउनलोड करके रख ले। यहाँ पे बोला है कि दो प्रति निश्चित रूप से प्रिंट करेंगे। देखिए आप इसका सॉफ्ट कॉपी रख लीजिए, तो दो प्रति, तीन प्रति, जितना प्रति करना है आप प्रति प्रति कर लीजिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे, आप उसका सॉफ्ट कॉपी ज़रूर रख लें। उसके बाद ये कहा गया है कि आप अगर फॉर्म भरे हैं तो आप साथ ही साथ आप उसका फॉर्म का जो पेमेंट किए हैं उसका रिसिप्ट आपके पास होना चाहिए। इन केस अगर आपके पास खो जाता है तो वैसे कोई ख़ास परेशानी नहीं होगी, मगर जो आपके पास सी एन एफ पेज है, जो कन्फर्मेशन पेज है, वो आपके पास रहेगा तो उससे काम सारा कुछ हो जाएगा। जो भी डिटेल आप दे रहे हैं आयोग को वो सही होने चाहिए। अगर गलत होता है तो वो बिना किसी विलंब के आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट कर सकता है, वो राइट रखता है, भले ही रिक्वेस्ट करने पे कुछ और हो, बट वो अगर रिजेक्ट करेगा तो आप उसमें ऑब्लिगेशंस नहीं लगा सकते हैं। अब आगे बात करते हैं कि अगर आप फॉर्म भर रहे हैं, आपको कोई गलती हो गया तो उसके लिए कोई भी मौका नहीं दिया जा सकता है, क्योंकि फॉर्म एक बार सबमिट हो जाने के बाद आपको एडिट करने का कोई ऑप्शन नहीं देगा। ठीक है, एडिट का कोई ऑप्शन होने वाला नहीं है, तो इसलिए फॉर्म आप बहुत सावधानीपूर्वक भरें और उसमें अगर कोई एरर हो जाता है, फाइनल पेमेंट हो जाता है, सब कुछ हो जाता है, तो उसके बाद आपका एडिट नहीं होगा, ये स्पष्ट लिख दिया है इसमें।
अगर आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका कोई एरर हो गया है या कुछ हो गया है तो आप उसके हेल्प डेस्क पे मेल करके आप रख सकते हैं ताकि आपके पास ये एविडेंस हो कि आपने कुछ जो गलती किया है उसके लिए आपने आयोग को सूचित कर दिया है। अब देखिए फॉर्म में क्या क्या भेजना है, ठीक है। आप जो फॉर्म भरेंगे उसका दो पेज प्रिंट होगा, उसका hard copy प्रिंट कर लेना है, उस पर सेल्फ अटेस्टेड लिखकर नीचे साइन करना है, डेट मारना है, डेट मार दीजिए। उसके बाद इसने कहा है कि कंडिका थ्री यू के आधार पे जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको भेजना है और बोल्ड लेटर्स में ये सारी चीज़ें लिखी होनी चाहिए। इसका मैं फॉर्मेट आपको दिखा रहा हूँ, ऑलरेडी आपको पहले से हो सकता है पता हो, मगर ये मैं आपको साक्षात दिखा दूंगा। देखिए आपके पास टेंथ का सर्टिफिकेट पासिंग वाला और प्लस मार्कशीट, फिर ग्रेजुएशन का और इंटर का पासिंग प्लस सर्टिफिकेट, ये सारे होना चाहिए। कास्ट आपका लग रहा है तो कास्ट सर्टिफिकेट भेजिए, उसको सेल्फ अटेस्टेड कीजिए। उसके बाद स्थानीय निवासी, अगर आप रिजर्वेशन क्लेम कर रहे हैं तो उसका भी सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए रेसिडेंशियल का। उसके बाद अगर एनओसी, अगर आप झारखंड में जॉब कर रहे हैं, अगर आपने यस किया है उसमें, तो आपके पास एनओसी का कुछ ना कुछ प्रूफ होना चाहिए। उसके बाद पीएच कैंडिडेट अगर हैं तो उसके लिए आपके पास जो प्रूफ है वो भेजिए। फिर ईडब्ल्यूएस के लिए ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लगाकर भेजना है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि आपको बहुत सावधानी से फॉर्म भरना है और जो जो डॉक्यूमेंट भेजना है उसकी लिस्ट यहाँ पे दी हुई है, इस बात का ध्यान रखें। अगर आपका नॉन क्रीमी लेयर का पार हो रहा है तो उसमें आप ये declaration form, self declaration form भी लगाकर भेजें। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से आपको भेजना है। ये देखिए, आप सीधा इस फॉर्मेट में आपको भेजना है। परीक्षा नियंत्रक, झारखंड लोक सेवा आयोग, सर्कुलर रोड, रांची। उसके बाद विज्ञापन संख्या ये बोल्ड लेटर्स में आपको लिखना है अठारह दो हज़ार तेईस। उसके बाद पद का नाम खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो क्लियर कट बड़ा अक्षर में आप लिखकर इसको भेज सकते हैं। ये सब सारी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखना है। अगर इन केस आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। मेरा नंबर है six two zero three five nine one eight nine eight और हमसे टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। रोहिलोजी टाइप करेंगे तो वहाँ से मैं आपको फुल जानकारी दे सकता हूँ। रोहिलोजी टाइप करेंगे टेलीग्राम पे तो आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसका डिस्कशन ग्रुप भी है। तो ये था ऑल अबाउट द एप्लीकेशन. कुछ अलग चीज़ें अगर आपको लगती है कि इसके अलावा भी आपके पास डाउट रह गया तो बेशक आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।